हेलो एवरीवन, तो आज हम हरी मूंग की दाल और चावल से बनाएंगे बहुत ही बढ़िया हेल्दी और टेस्टी नाश्ता। इसके लिए एक कप साबुत हरी मूंग और आधा कप चावल को रात में ही मैंने सोक करने के लिए रख दिया। सुबह के टाइम ये नाश्ता मैं बना रही हूँ। यहाँ पर चावल और दाल बहुत ही अच्छी तरीके से भीग चुके हैं। तो अगर आपके पास में हरी मूंग की दाल नहीं है तो आप कोई भी मूंग की दाल ले सकते हो या चने वगैरह की दाल भी ले सकते हो। अब इसमें हम थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इसमें थोड़ा पानी डाल करके इसका एक गाढ़ा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं, चिकना बैटर बना के तैयार करेंगे, पीस लेंगे। ज़्यादातर हरी मूंग जो रहती है वो नहीं खाई जाती है, लोगों के घर में बच्चे नहीं पसंद करते हैं, तो आप इस तरीके से ढेरों ढेरों मूंग की दाल खिला सकते हो। इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है, नमक आप बाद में भी ऐड कर सकते हो। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से फूल गया है। तो मूंग की दाल ज़्यादा रखी है और चावल की मात्रा कम रखी है। आप इसे सिर्फ़ और सिर्फ मूंग की दाल से भी बना सकते हो बिना चावल के, लेकिन चावल डालोगे ना तो टेस्ट थोड़ा अच्छा आएगा। और अब यहाँ पे हमने डाल दिया इसमें थोड़ा सा जीरा। आप देख सकते हो किस तरीके से, अगर आप इसे एक से दो मिनट के लिए इसी तरीके से बराबर फेंट दोगे ना तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से फर्मेंट जैसी हो जाएगी। अगर हाथों से फेंटोगे तो और भी अच्छा रहेगा। इससे बहुत तरीके के नाश्ते आप बना सकते हो, अलग-अलग तरीके के, अलग-अलग शेप्स के बहुत टेस्टी नाश्ते बनते हैं इससे। और मूंग की दाल सबसे ज़्यादा हेल्दी दाल मानी जाती है, फुल ऑफ प्रोटीन होती है। तो आप बिना किसी टेंशन के मूंग की दाल का नाश्ता अपने बच्चों को दे सकते हो। इसी बहाने बच्चों को ढेर सारा प्रोटीन भी मिल जाएगा। तो अब यहाँ मैंने एक तवा लिया है, लोहे के तवे पे दिखा रही हूँ। अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा रहेगा तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। मैं लोहे के तवे पे आपको इसलिए बना के दिखा रही हूँ क्योंकि सभी के पास नॉन स्टिक तवा नहीं होता है। अब यहाँ लोहे के तवे पे पहले तो तेल लगाया था, अच्छे से तवा गर्म किया, पानी का थोड़ा सा छींटा दिया मैंने तवे को हल्का ठंडा करने के लिए। अब इसमें हम बैटर डाल डाल देंगे और कुछ इस तरीके से इसे फैलाते चले जाएंगे। तो यहाँ पर हम, मैं जो आपको रेसिपी दिखाने वाली हूँ ये नहीं है, ये आपको ऑप्शन बता रही हूँ कि इस तरीके से यहाँ पर आप जो moongdal ka dosa बनाया जाता है ना, पेपर डोसा जिस तरीके से बनता है वो आप बना सकते हो। लेकिन अब इसके साथ में खूब सारी सब्जियां भी ऐड की जा सकती हैं, तो मैं बिल्कुल भी पीछे नहीं हटती हूँ, बहुत सारी सब्जियां डालती हूँ। बारीक कटी हुई प्याज, टमाटर, कद्दूकस की हुई गाजर, शिमला मिर्च और भी जो सब्जियां आप खाना पसंद करते हैं वो डाल सकते हो। एक चौथाई छोटी चम्मच इसमें बेकिंग सोडा डाल दिया है। अगर आपके पास इनो है तो आप थोड़ी सी इनो डाल सकते हो। यहाँ पर लिया मैंने अप्पे पैन, इसमें थोड़ा सा बटर डाल दिया है।
और आप इसे अप्पे भी बना सकते हो। बच्चों को इस तरीके की चीज़ें बहुत पसंद आती हैं तो टिफ़िन में दे सकते हो। ये एक तरीके से आप कह सकते हो कि टिफ़िन की ऐसी रेसिपी है जिसे आप अपने छोटे बच्चों के लिए टिफ़िन के लिए भी दे सकते हो और घर में जो बड़े सदस्य हैं वो भी इसी का नाश्ता कर लेंगे। आपको अलग-अलग नाश्ता नहीं बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पर मैंने तवे पे ले लिया तेल और जो हमने सब्जियाँ मिलाई थी, सोडा डाला था, उससे देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से हमारा जो बैटर है वो फूल रहा है। तो यहाँ पे तेल मैंने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है क्योंकि मैं चाहती थी कि ये जो हमारा बने नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बने, अच्छा गोल्डन सा कलर आ जाए। अब इसे मैंने एक से डेढ़ मिनट कवर करके पकाया था। पलट देंगे इनको, बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक जाते हैं, इनको बनाने में कोई दिक्कत नहीं होती। मैं यहाँ पे आपको सैंपल के तौर पे बना के दिखा रही हूँ तो सिर्फ तीन ही बनाए हैं मैंने, क्योंकि बाकी के मैं दूसरी तरीके के बना रही हूँ तवे पे, जैसे कि आप देख सकते हो। आप इसमें खूब सारे बना सकते हो, अप्पे के शेप में भी बना सकते हो। अब यहाँ इस तरीके से मैंने इसमें थोड़ा सा बटर ऊपर से लगाया है, बटर का स्वाद अच्छा आता है, या आप इसकी जगह घी भी लगा सकते हो। अब इसे हम पलट देंगे। देख सकते हो लोहे के तवे पे ही बनाया है, बिल्कुल भी नहीं चिपकते हैं। आप कितना भी पतला बनाइए, कितना भी मोटा बनाइए, बहुत आराम से निकल आते हैं। तेल आप कम लगाना चाहते हो, ज़्यादा लगाना चाहते हो, वो आपकी मर्ज़ी है, आप अपने पसंद के हिसाब से ही लगाइएगा। यहाँ पर मैंने एक थाली में ले लिया टोमेटो केचप, साथ में शेजवान चटनी, और यहाँ पर देखो ये अप्पे भी हो गए रेडी। ये देखिए, तो जो खाना है वो खा सकते हो। और इन अप्पे को आप चटनी के अलावा सांभर वगैरह के साथ या कोकोनट चटनी वगैरह के साथ भी खाओगे ना, तब भी ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये मूंग दाल चावल के अप्पे हमारे हेल्दी वाले बन के तैयार हो गए हो गए हैं। और यहाँ पर ये जो वेज चीला था मूंग दाल वाला, वो भी रेडी हो चुका है। देख सकते हो बहुत क्रिस्पी है और बहुत टेस्टी है, क्योंकि इसमें हमने खूब सारी सब्जियाँ डाली हैं। हरा धनिया अवेलेबल नहीं था, यानी नहीं मिल रहा था उस टाइम पे, तो आप इसमें खूब सारा हरा धनिया भी डालिएगा। ये देखिए, आपको नाश्ता पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पर देख रहे हो तो ज़रूर फॉलो कर लेना पेज को।